हेलो दोस्तों, आप सभी का welcome करते हैं आपके अपने चैनल Online Earning में। दोस्तों की जैसा कि मैंने पहले video में बताया था कि मैं आपको एक पोस्ट दूंगा, उस पोस्ट में जितने लोगों के जो भी क्वेश्चन आएंगे उन सभी के आंसर मैं आपको मंडे को दे दूंगा। और मैंने संडे को वो पोस्ट डाली और रात में 10 बजे तक जिन लोगों के भी उस पोस्ट पे कमेंट आ चुके हैं उन सभी के जवाब इस video में मिलने वाले हैं। तो ज़्यादा लेट नहीं करते हुए चलिए शुरू करते हैं हम अपना क्वेश्चन आंसर सेशन। सबसे पहला क्वेश्चन किया है तेज बहादुर सिंह ने, और इन्होंने एक ही नहीं दो, दो तीन क्वेश्चन किए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन इनका ये है कि ये कह रहे हैं कि अगर आपसे राजीव शर्मा जी की बात होती है तो आप उनसे ये कहिएगा कि लोग जिस दिन का टास्क पूरा करते हैं उस दिन का पॉइंट कम से कम मिलना चाहिए। लोग पिछले दिन की इनकम कहाँ मांग रहे हैं, ये कहकर पैसा नहीं ऐड किया जाता है कि आपने पिछले दिन टास्क कंप्लीट नहीं किया था। तो इनका तेज बहादुर जी का ये पहला क्वेश्चन है। तो तेज बहादुर सिंह जी, मेरी राजीव शर्मा जी से भी बात होती है और हम लोग बहुत सारे लीडरों ने इस क्वेश्चन को लेके बार बार ये क्वेश्चन ग्रुप में भी रिपीट हुआ है और उनसे अक्सर ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो देखिए सर जी, जिस कंपनी में आप वर्क करते हैं उस कंपनी के कुछ ना कुछ रूल होते हैं। वो रूल कुछ एक्सपीरियंस के तौर पे बनाए जाते हैं, कुछ पीछे की गलतियां ना दोहराए जाएं उन सभी को लेके बनाए जाते हैं। तो एमडी सर ने जो रूल ये बनाया है, ये अगर आप पॉजिटिव वे में लेकर देखेंगे तो इसमें आपको फायदा नजर आएगा। देखिए सर जी, अगर आपने टीम बना रखी है और आपकी टीम जो है तो आप देखेंगे कि उसमें रेशियो ज़्यादा आपको मिलेगा 10 बजे से 12 बजे तक टास्क, रात में 10 बजे से 12 बजे तक टास्क पूरा करने वालों का रेशियो ज़्यादा मिलेगा। दिन भर लोग उतना टास्क नहीं पूरा करते हैं जितना कि 10 बजे से 12 बजे के बीच में पूरा करते हैं। इतने के बीच में ज़्यादा लोग टास्क पूरा करते हैं। तो ये वो लोग होते हैं जो लोग लास्ट टाइम पर पूरा करते हैं और ये लोग सारा काम अपना कंप्लीट करने के बाद ये टास्क पूरा नहीं भी करने वाले होते हैं तो भी ये सोच के करते हैं कि अगर हम आज टास्क नहीं कंप्लीट करेंगे तो कल की भी हमको इनकम नहीं मिलेगी। तो इसलिए ये 10 बजे से 12 बजे के बीच में जो लोग टास्क पूरा करते हैं वो इसी चक्कर में डेली अपना टास्क कंप्लीट कर लेते हैं। और जो डेली टास्क कंप्लीट करने वाला है वो तो सुबह सुबह ही अपना टास्क कंप्लीट कर लेता है और जिसको जिस हिसाब से टाइम मिलता है और वो अपने हिसाब से टास्क पूरा करता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि 10 बजे से 12 बजे के बीच में टास्क पूरा करने वाले सारे वही लोग हैं जो लोग की डेली टास्क नहीं पूरा करते अगर ये कंडीशन नहीं होती तो। तो दोस्तों ये कंडीशन आपके लिए ही फायदेमंद है। बस ये है कि आपको उसको किस तरीके से समझना है और इन एमडी सर ने ये सब सारा कुछ खुल के भी बताया हुआ है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। चलिए आपके दूसरे क्वेश्चन पे हम चलते हैं। इनका दूसरा क्वेश्चन ये है कि ये कह रहे हैं कि इन्होंने withdrawal लगाया था और अभी तक इनके वॉलेट में पैसा ऐड नहीं हुआ है। 5 तारीख से 5 अगस्त से पहले इन्होंने withdrawal लगाया था। तो देखिए सर जी, आपको मुझे उम्मीद है कि आपको प्लान के बारे में पूरी जानकारी भी नहीं है, क्योंकि आप इस कंपनी में काम कर रहे हैं तो कम से कम आपको इतना तो मालूम होना चाहिए कि इस कंपनी में withdrawal लगाने की डेट क्या है, withdrawal और withdrawal आने की डेट क्या है। देखिए सर जी, Rsgio 24 में आप हर महीने की 30 तारीख को क्लोजिंग होती है और क्लोजिंग होने के बाद जो आपके करंट कैश मनी का पैसा है वो आपके बैलेंस मनी में चला जाता है। तो जो बैलेंस मनी में 500 या उससे ऊपर होता है तो रिचार्ज वॉलेट में, 1000 या उससे ऊपर होता है तो बैंक में आप withdrawal लगा सकते हैं। और ये withdrawal लगाने की जो डेट होती है वो 1 से 5 तारीख के बीच होती है और withdrawal जो आने की डेट होती है वो 25 से 30 तारीख के बीच में आने की डेट होती है। लेकिन कंपनी अक्सर आपको withdrawal 23 से 24 तारीख के बीच में दे दिया करती है। और दोस्तों जिसका पहला withdrawal है, जिसका अभी तक एक भी withdrawal नहीं मिला है, तो उसका पहला withdrawal जैसे ही उसके वॉलेट में 224 या उससे ऊपर होंगे, उसका पहला withdrawal 224 रुपए पे ही हो जाएगा। और जिस दिन उसका 224 रुपए या उससे ऊपर पूरा होगा, उसी दिन 12 बजे रात के बाद उसके रिचार्ज वॉलेट में वो पैसे ट्रांसफर कर दिए जाते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस क्वेश्चन का भी आंसर आपको मिल चुका होगा। इन्हीं का तीसरा क्वेश्चन है और ये इनका ये कहना है कि ये बताइए कि अगर साइट वर्क नहीं कर रही है तो अगले दिन टास्क पूरा करने पे इनकम मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए। और इनको ये बोल रहे हैं कि हमने अगले दिन टास्क कंप्लीट किया तो इनकम नहीं मिली, जिस दिन साइट नहीं चली उस दिन उन्होंने टास्क नहीं पूरा किया। देखिए सर जी, जब भी ऐसा होता है कि कंपनी की तरफ से प्रॉब्लम होती है और साइट वर्क नहीं करती है तो ये ज़्यादातर लोगों के पास ये प्रॉब्लम होती है। तो कंपनी अपनी तरफ से ही सबका यस्टरडे का टास्क डन कर देती है और आप अगले दिन जब टास्क पूरा करते हैं तो आपको इनकम ऐड होती है। ये सब लोगों के साथ ये होता है। हाँ, ये अलग बात है कि आपके यहाँ नेटवर्क की प्रॉब्लम हो, नेट की प्रॉब्लम हो, चाहे किसी और वजह से आपका टास्क नहीं पूरा हुआ हो, लेकिन आपको ये लग रहा होगा कि वेबसाइट ही नहीं चल रही है, तो हो सकता हो उसकी वजह से ही आपका प्रॉब्लम हुआ हो और अगले दिन आपको इनकम नहीं मिली हो, तो इसकी वजह से आपको ये लग रहा होगा कि कंपनी ने ये कहा है कि साइट नहीं चल रही है तो आपको अगले दिन इनकम नहीं मिलेगी। जब सबके साथ ये प्रॉब्लम आती है तो कंपनी खुद ही ऐलान कर देती है, अनाउंसमेंट कर देती है कि आज कंपनी की वजह से कंपनी में कुछ प्रॉब्लम रही जिसकी वजह से साइट नहीं चली है, तो या कल आप टास्क कंप्लीट करेंगे तो कल आपको इनकम मिलेगी। अगला क्वेश्चन कर रहे हैं इकबाल सिंह और इनका ये क्वेश्चन है कि एप्पल के मोबाइल में Rsgio 24 का एप्लीकेशन काम नहीं करता है, एप्पल के एप्लीकेशन के लिए भी सॉफ्टवेयर अरेंज किया जाए। देखिए सर जी, फिलहाल में एप्पल और आईफोन के प्ले स्टोर पे ये अभी एप्लीकेशन अवेलेबल नहीं है, यानी एप्पल और आईफोन के मोबाइल में Rsgio 24 available नहीं है। तो जब भी ये आता है तो आपको अपडेट जरूर किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है अजय बाबा का और इनका ये क्वेश्चन है कि इनका नंबर खो गया है। इन्होंने ये किया है कि सर मेरा नंबर खो गया है, क्या मेल करके दूसरा नंबर चेंज कराया जा सकता है? देखिए सर जी, बिल्कुल आप नंबर चेंज करा सकते हैं, नाम भी चेंज करा सकते हैं। इसके लिए आपको वही मेल आईडी चाहिए जो Rsgio 24 में आपकी मेल आईडी रजिस्टर्ड है, उसी मेल आईडी से आप कंपनी को मेल करेंगे और नंबर चेंज करने के लिए, और उसके बाद आपका मोबाइल नंबर चेंज हो जाएगा। इसके लिए अधिक जानकारी के लिए ऊपर आई बटन में आपको video मिल जाएगा, उस video को आप देख लीजिए, आपको कंफर्म हो जाएगा किस तरीके से आप अपना मोबाइल नंबर चेंज करा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दिनेश मेहबर का और इनका ये कहना है कि सर जी मेरा प्रोडक्ट नहीं आया, 1 महीना हो गया है। देखिए सर जी, अभी प्रोडक्ट आने में काफ़ी टाइम लग रहे हैं, कंपनी की तरफ से भी video आया हुआ है, प्रोडक्ट नहीं आ रहे हैं। वो चाहे तो आप जाके कंपनी के यूट्यूब चैनल पे जाके वो आप चेक कर सकते हैं, उन्होंने बताया है कि प्रोडक्ट किस वजह से नहीं आ रहे हैं। देखिए सर जी, कंपनी के पास काम चल रहे हैं, कंपनी है सारे प्रोडक्ट को पैकिंग कर रही है, लेकिन डिलीवरी नहीं होने की वजह से, मतलब डिलीवरी ज़्यादा एक्सेप्ट नहीं की जा रही है कोरियर वालों की तरफ से, आपकी पोस्ट ऑफिस की तरफ से, और बहुत सारे पिन कोड बंद हैं कोरोना की वजह से, जिसकी वजह से प्रोडक्ट हर जगह टाइम से नहीं पहुंच पा रहे हैं। जैसे ये कोरोना वाला मामला ठीक होता है, प्रोडक्ट सबके टाइम टू टाइम पहुंचने लगेंगे। अगला क्वेश्चन है कंपटीशन लाइफ का और इनका भी सेम इसी टाइप का क्वेश्चन है कि प्रोडक्ट डिस्पैच होने में कितना टाइम लगता है। देखिए सर जी, वही प्रोडक्ट मामला है, वही कोरियर वाला मामला है। जैसे ही कोरियर वाले सारे प्रोडक्ट रिसीव करने लगेंगे और काफ़ी जल्दी आपका प्रोडक्ट वहां से डिस्पैच होने लगेगा। ये कोरियर की ही प्रॉब्लम है। अगला क्वेश्चन है स्मार्ट बिजनेस विथ Rsgio 24। इनका दो क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन ये है कि India needs kab start hoga। देखिए सर जी, India needs कब जैसे ही स्टार्ट होगा इसके बारे में अपडेट उससे पहले ही आपको मिल जाएगी हमारे इस चैनल पे। और ये कुछ कागज के चक्कर में फंसा हुआ है और भी कई वजह है जिसकी वजह से ये फंसा हुआ है। जैसे ही ये गवर्नमेंट की तरफ से इसका अप्रूवल मिल जाता है, India needs आपका स्टार्ट हो जाएगा। और इनका ही अगला क्वेश्चन है, Rsgio shop use करने पे दुकानदार को कैसे फायदा होता है? Rsgio shop wallet का 10% कंपनी ही लेती है, तो दुकानदार को फिर कैसे फायदा हुआ? देखिए सर जी, दुकानदार को इस वॉलेट का कोई फायदा नहीं होता है। हाँ, आपका वॉलेट यूज होता है तो आपके अपलाइन को उसका फायदा होता है, कंपनी को वो वॉलेट चला जाता है, लेकिन इसके एवज में उस दुकानदार को ग्राहक मिलते हैं। Rsgio 24 के जितने भी आसपास के एरिया में जो भी ग्राहक होंगे वहां पे उनका वॉलेट यूज होने की वजह से वो उस दुकान पे जाके खरीदारी करेंगे, जिससे कि उनकी सेल बढ़ेगी। तो वो अपने हिसाब से जितना प्रोडक्ट पे डिस्काउंट रख सकते हैं उतना ही वो वॉलेट यूज कराएंगे, जिससे कि उनको नुकसान भी नहीं होगा और उनकी सेल भी बढ़ जाएगी। अगला क्वेश्चन है मनोज राज चंद्रवंशी का, और इनका तीन क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि Product order करने पे कितने दिन में मिल जाएगा? तो सर जी यही कोरियर वाला मामला है। जैसे ही कोरियर वाले रिसीव करने लगेंगे ज़्यादा प्रोडक्ट, तो आपके प्रोडक्ट जल्दी डिस्पैच वहाँ से होने लगेंगे, वहाँ से जल्दी आपके प्रोडक्ट निकलने लगेंगे। कोरियर की ही प्रॉब्लम है, जैसे वो ठीक होती है सब मामला ठीक हो जाएगा। चलिए इनका अगला क्वेश्चन लेते हैं। Genius 24 का pv कितना होने पे कैश वॉलेट में यूज कर सकते हैं? देखिए Genius 24 का pv 224 रुपए होने पे आप उसको कैश वॉलेट में ट्रांसफर कर सकते हैं। 224 रुपए के ऊपर जब आप ट्रांसफर करेंगे तो एक pv का आपका 50 पैसा होता है, तो आपका 224 pv का आपका हो जाएगा 112 रुपए। तो ये आपके जब 224 रुपए 224 pv या उससे ऊपर हो जाएंगे तो आप अपने कैश वॉलेट में उसको ट्रांसफर कर सकते हैं, अगर आपकी आईडी एक्टिवेट है तो। अगर आपकी आईडी एक्टिवेट नहीं है तो आप उसे गिफ्ट वॉलेट में उस पैसे को ट्रांसफर कर सकते हैं। इनका तीसरा क्वेश्चन ये है कि सेकेंड लेवल में किसी तरीके से 100 मेंबर कंप्लीट होने चाहिए या 10 के मल्टीपल में होने चाहिए। देखिए सर जी, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप 10 के मल्टीपल में ही, यानी 10-10 लोग 10-10 की टीम बनाएंगे तभी आपका सेकेंड लेवल में 100 होंगे, तभी आपका सेकेंड लेवल पूरा होगा। एक मेंबर भी अगर 90 टीम बना देता है, एक मेंबर 10 टीम बना देता है, तब भी आपका पूरा होगा। एक ही मेंबर अगर आपका 100 बना देता है तो भी आपके सेकेंड लेवल कंप्लीट हो जाएगा। बस ये है कि 100 आईडी एक्टिवेट होनी चाहिए सेकेंड लेवल में, तभी आपका सेकेंड लेवल कंप्लीट होगा। अगला क्वेश्चन पूछा है खान वसीम ने और इनका ये पूछना है कि नया प्रोडक्ट कब आएगा। देखिए सर जी, पुराने प्रोडक्ट खत्म होते रह रहे हैं, नए प्रोडक्ट ऐड होते रह रहे हैं। आप भी देख रहे होंगे साइट में कई सारे नए प्रोडक्ट ऐड हो रहे हैं, पुराने प्रोडक्ट कुछ खत्म हो जा रहे हैं, कुछ आउट ऑफ स्टॉक रह रहे हैं और नए नए प्रोडक्ट भी यहाँ पे आ रहे हैं। तो आप Rsgio shop Rsgio 24 के शॉपिंग पोर्टल को जाके वहाँ पे चेक कर सकते हैं। शॉप वॉलेट का जो पेज है, शॉप का जो शॉपिंग करने का जो पेज है उसको जाके आप चेक कर सकते हैं। वहाँ पे आपको अक्सर नए नए प्रोडक्ट देखने को मिलते हैं। दोस्तों, मनोज राज चंद्रवंशी का एक और क्वेश्चन है, उन्होंने ये पूछा है कि अपने IMPS wallet का पैसा किसी के Paytm, phone पे, गूगल पे में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं? नहीं सर जी, बिल्कुल आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम में नहीं ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने IMPS wallet का पैसा। आप उस वॉलेट के पैसे को किसी के भी बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसका account number, IFSC code, branch name और उनका नाम लिख के किसी के भी आप अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और जैसे ही आप ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे उनके अकाउंट में वो पैसे पहुंच जाते हैं। तुरंत कुछ सेकंड में ही उनके वॉलेट में पैसे पहुंच जाते हैं। तो इसके लिए आप निश्चिंत रहे, जैसे ही आप पैसा ट्रांसफ़र करेंगे उनके वॉलेट में पहुंच जाते हैं। अगर आपको नहीं मालूम है कि कैसे IMPS wallet के पैसे को ट्रांसफ़र करना है तो ऊपर आई बटन में एक प्लेलिस्ट मिलेगी, प्लेलिस्ट में आपको वो video मिल जाएगा जिसे आप जाके देख सकते हैं और आप वहाँ पे आप आसानी से अपने वॉलेट को अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो दोस्तों, आज जो भी कल की पोस्ट पे जो भी क्वेश्चन आए थे सभी के क्वेश्चन का आंसर मैंने दे दिया है। मुझे उम्मीद है कि सभी को अपने क्वेश्चन से संतुष्टि मिली होगी और सभी को सभी के क्वेश्चन के आंसर मिल चुके होंगे। तो दोस्तों, अर्निंग से रिलेटेड video देखते रहने के लिए इसी चैनल पर बने रहें और video अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। Thank you दोस्तों video देखने के लिए।